गाइस जैसे अगर मैं बात करूं the clock is about to strike five, यहाँ पर स्ट्राइक वर्ड को किस सेंस में यूज़ किया जा रहा है? I took a red eye from India to America. यहाँ पर टेक अ रेड आई एक इडियम होती है, इसका मतलब क्या होता है? Why are you trying to wash your hands off it. यहाँ पर वॉश हैंड्स का मतलब हाथों को धोने के सेंस में नहीं किया जा रहा है, इसका एक अलग ही मतलब होता है जो कि इस वीडियो में आप देखने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, आप इसी तरह के बहुत सारी phrases, कुछ Phrasal verbs और कुछ इडियम सीखने वाले हैं। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं बात करूंगा the clock is about to strike five. यहाँ पर स्ट्राइक एक वर्ड है, इसको एक वर्ब के रूप में यूज़ किया जाता है। इसका मतलब होता है किसी चीज़ को मारना या फिर किसी चीज़ से टकराना। तो इसका मतलब होगा कि घड़ी में पाँच बजने वाले हैं, या फिर आप इस सेंस में भी इसको बोल सकते हैं घड़ी पाँच से टकराने वाली है। ऑब्वियसली आप ये बोलना चाह रहे हैं कि घड़ी में पाँच बजने वाले हैं। Next one is a gust of wind blew all the clothes off. यहाँ पर एक फ्रेज है अ गस्ट ऑफ विंड, इसका मतलब होता है हवा का एक झोंका। और एक Phrasal verb है ब्लो समथिंग ऑफ, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को हवा से उड़ा देना। तो इस लाइन का मतलब होगा एक हवा के झोंके ने सारे कपड़ों को उड़ा दिया। Next one is stop putting on airs. यहाँ पर पुट ऑन एयर्स एक इडियम होती है, इसका मतलब होता है अपने आप को दूसरों से बढ़िया समझना या फिर दूसरों से अच्छा बनने का अपने आप का नाटक करना। तो इसका मतलब होगा अपने आप को दूसरों से अच्छा बनने का नाटक बंद करो या फिर अपने आप को दूसरों से बढ़िया समझने का नाटक बंद करो। Next one is don't be rude with others, you will not like it when you get a taste of your own medicine. यहाँ पर एक इडियम है get a taste of your own medicine. इसका मतलब है कि दूसरों के साथ बुरा व्यवहार आपने पास्ट में किया है तो ठीक वैसा ही व्यवहार आपके साथ होना। तो इसका मतलब होगा कि दूसरों के साथ बुरा व्यवहार मत करो, तुम्हें पसंद नहीं आएगा अगर सेम व्यवहार आपके साथ भी होगा। नेक्स्ट मैं बात करूंगा I took the red eye from India to America. यहाँ पर एक इडियम है टेक द रेड आई, इसका मतलब होता है पूरी रात भर प्लेन से कहीं पर यात्रा करना, मतलब प्लेन से एक जगह से दूसरी जगह जाना, और ये जो यात्रा है वो रात भर की है। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा इंडिया से अमेरिका की ओर पूरी रात भर मैंने यात्रा की। Next one is I have to earn a living for my family sake. Earn a living एक इडियम होती है, इसका मतलब होता है घर पालने के लिए रुपये कमाना या फिर घर के ज़रूरी सामानों के लिए कमाई करना। और एक फ्रेज है फॉर समवन सेक, इसका मतलब होता है किसी पर्सन के खातिर या फिर किसी की भलाई के लिए। तो यहाँ पर इसका मतलब सिंपली ये होगा परिवार के खातिर मुझे घर को पालने के लिए कमाई करनी है या फिर घर के ज़रूरी सामानों के लिए मुझे कमाई करनी है या फिर रुपये कमाने हैं। Next one is why do you take your health for granted. यहाँ पर टेक समथिंग फॉर ग्रांटेड एक इडियम होती है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को हल्के में ले लेना या फिर किसी चीज़ के बारे में कभी नहीं सोचना, क्योंकि आपको लगता है कि वो आपके पास हमेशा रहेगी, वो आपको छोड़कर कभी नहीं जाने वाली है, तो इसीलिए उसको हल्के में ले लेना या फिर उसके बारे में सोचना ही बंद कर देना। तो इसका मतलब होगा तुम अपने स्वास्थ्य को हल्के में क्यों ले लेती हो या फिर तुम अपने स्वास्थ्य के बारे में ज़्यादा ध्यान क्यों नहीं देती। Next one is his parents bought him a new car on his birthday, that's jaw dropping. Jaw dropping यहाँ पर एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है मतलब कुछ है जो सरप्राइजिंग है, मतलब आश्चर्यजनक है। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा उसके माता-पिता ने उसके जन्मदिन पर उसको एक नई कार खरीद कर दे दी, ये आश्चर्यजनक है, मतलब ये जॉ ड्रॉपिंग है। नेक्स्ट मैं बात करूँगा I have gut feeling that you haven't like the video yet. यहाँ पर गट फीलिंग एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है, इसको हम इस सेंस में यूज़ करेंगे जब आपको अंदर से ऐसा फील आ रहा है कि किसी चीज़ को लेकर आप निश्चित हो, मतलब किसी चीज़ को लेकर आप पक्के हो, ऐसा सही है। तो यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि मैं पक्का श्योर हूँ कि आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है। Next one is why are you trying to wash your hands of it, it is your responsibility to do household chores. यहाँ पर वॉश हैंड्स ऑफ समथिंग एक इडियम होती है, इसका मतलब होता है जैसे कोई जिम्मेदारी है उसको आप पहले से संभालते हुए आ रहे हो, लेकिन अब उससे बचने की कोशिश करना या फिर उससे पीछा छुड़ाने की कोशिश करना। तो यहाँ पर इस लाइन का मतलब होगा घर का काम करने की जिम्मेदारी तुम्हारी है, तुम इससे पीछा छुड़ाने की कोशिश क्यों कर रही हो या फिर इससे बचने की कोशिश क्यों कर रही हो। Next one is keep sight of the thief while I call the police. यहाँ पर कीप साइड ऑफ समथिंग या फिर कीप साइड ऑफ समबडी, इसका मतलब होता है किसी चीज़ पर या फिर किसी पर्सन पर नज़रें गड़ा कर रखना या फिर उससे अपनी नज़रें ना चुराना। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा जब तक मैं पुलिस को बुलाता हूँ या फिर जब तक मैं पुलिस को कॉल करता हूँ, चोर पर अपनी नज़रें गड़ा कर रखना या फिर उससे अपनी नज़रें मत चुराना। Next one is after investing money in that business he lost his shirt. यहाँ पर लूज योर शर्ट एक इडियम होती है, इसका मतलब होता है मतलब बहुत सारा पैसा किसी चीज़ में गंवा देना, मतलब आपने बहुत सारा पैसा उस चीज़ में लगा दिया है और वो डूब गया है, मतलब वहाँ पर गंवा दिया आपने। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि इस बिजनेस में पैसा लगाने के बाद उसने बहुत सारा पैसा गंवा दिया या फिर बहुत सारा पैसा डुबा दिया। Next one is that rejection of proposal was a kick in the pants for him. यहाँ पर a kick in the pants एक फ्रेज होती है, इसका मतलब होता है कि कुछ है जो आपको बदलने के लिए मजबूर कर दे या फिर आपको बदलने के लिए मोटिवेशन दे। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा उसके प्रस्ताव की नामंजूरी ने एक ऐसी स्थिति बना दी जिसने आपको बदलने के लिए मजबूर कर दिया। Next one is I had infection in my liver so I played safe and avoid fast food. यहाँ पर प्लेड सेफ एक इडियम होती है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ से एहतियात बरतना या फिर किसी चीज़ से सावधान रहना, मतलब उससे बचने की कोशिश करना। तो यहाँ पर बोला जा रहा है मेरे लीवर में इन्फेक्शन हो गया था इसलिए मैं रिस्क नहीं लेता हूँ या फिर मैं एहतियात बरतता हूँ और फास्ट फूड से बचने की कोशिश करता हूँ। So that's it guys for this video. Guys अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख ली है तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट्स में वन टू थ्री टाइप करके मुझे कमेंट करके बताइए। इससे मुझे पता चल जाएगा कि आपने लास्ट तक वीडियो को देखा है और आपने इस वीडियो से क्या नया सीखा और आपके ऐसे कौन से वर्ड्स हैं जिन्हें आप चाहते हो कि मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में लूँ, उनको मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताइए।